नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हम आप जानते हो, हम इस वीडियो के माध्यम से जो भी प्रीवियस ईयर्स एग्ज़ाम में आई हुई वोकेब्स होती है उनको हम डिस्कस करते हैं और इसका ऑलरेडी एक वीडियो आ चुका है जिसके माध्यम से हम CGL, CPO, CHSL, bank आदि आदि की की प्रीवियस ईयर्स एग्ज़ाम में आई हुई वोकेब्स को डिस्कस किया था। antonyms और Synonyms पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और माने तो ये नाम मात्र में लगता है कि एक वोकेब वीडियो है। हम साथ साथ में इसमें ग्रामेटिकल कंसेप्ट भी क्लियर करते जाते हैं। जैसा कि आगे बढ़ते हुए हम इसी श्रृंखला में पहले हम जो वोकेब्स वर्ड्स थे, जो प्रीवियस लास्ट एग्जाम जो लास्ट वीडियो था उसमें डिस्कस किया था, उसको एक बार रिवाइज करेंगे और आपको पता भी होगा कि वो वर्ड्स आपको आसानी से याद हो गए थे और उन्हीं को हम एक बार रिवाइज करेंगे। फिर हम नेक्स्ट इस वीडियो में और उस वोकेब की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए जब तक अप्रैल मई तक सीजीएल व सीएचएसएल का एग्ज़ाम नहीं होता तब तक हम जितना हो सके उतना मैक्सिमम वर्ड्स की वोकेब एक साधारण फीचर्स के माध्यम से कवर करने की कोशिश करेंगे। देखिए, बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम आगे बढ़ते हैं। पहले अपन ने जो लास्ट वीडियो में पढ़ी थी उस वोकेब्स को अपन पहले डिस्कस करेंगे। जो लास्ट वीडियो में अपन ने वोकेब पढ़ी थी, आपको बताया था मैंने सागा सी एस, सेगा सी एस बताया था, जिसको हम जानते हैं सेगा सी एस, सेगा सी एस पढ़ा था। एपीजे अब्दुल कलाम जी सेगा सी एस से साग पढ़ा था और एपीजे अब्दुल कलाम ने साग खाया और क्या बन गए थे, एक्यूट माइंडेड। ऐसे ही सब बातें कल, मतलब सब बातें कल करेंगे, कल क्या है, इंटरवेल। ऐसे ही मूली खाई और क्या किया, भूख घटाई, इसका मतलब टू मेक समबडी काल्मर, मतलब कम करना। देखो डेस्पोंडेंसी पढ़ा था जिसमें एक वर्ड था पॉन्ड, और लड़की जो आपके माइंड में वैसे उन लड़की का चित्र बन रहा होगा जो गर्ल पॉन्ड पे जाके बैठी थी, कैसे सैड। ऐसे ही कोमोशन वर्ड को देखते ही आपके माइंड में प्रतिलिपि बन रही होगी, कोमोशन से कमीशन, और कमीशन नहीं मिला तो क्या होगा, क्लेमर, बोले तो विद्रोह है। एली आपके माइंड में तुरंत वापस वो वर्ड वो प्रतिलिपि बनी होगी, जैसे आले भारतीय महिला आले आले, तो बच्चे को क्या करती है, टू लीजन, बोले तो थोड़ा कम करने की, शांत करने की कोशिश करती है। नेटल, किसी को नेट में ट्रैप किया तो क्या बन गया वो, नेटल, बोले तो इरिटेट, बोले तो क्रोधित।
एफ्रॉन्ट, किसी के फ्रंट में बोलना। फ्रंट देखो फ्रंट से फ्रंट लग रहा होगा, किसी के सामने बोल के क्या करना, इंसल्ट। क्या करना, इंसल्ट। ऐसे ही नेक्स्ट देखिए बेनिसन, बनिए के बेटे को क्या दिया, ब्लेसिंग, बोले तो आशीर्वाद। और कैडेंस से आपके माइंड में तुरंत आ गया होगा केट डांस, बोले तो रिदम, बोले ताल। कैडेंस का मतलब ताल। केट डांस अपन ने पढ़ा था। अब देरी किए बिना आज भी हम नेक्स्ट कुछ वर्ड्स हैं जो previous ईयर्स एग्जाम में आए हुए हैं, उनको कर, कवर करने की कोशिश करेंगे, वो भी एक साधारण trick के माध्यम से। जैसे एक वर्ड लिखा हुआ है एट्रिएशन, एट्रिएशन लिखा हुआ है, ये क्या है, नाउन। तुम्हारा पेन, तुम्हारी बुक, तुम्हारा व्हाट, एट्रिएशन meaning होता है, इसका अर्थ होता है एक ग्रेजुअल रिडक्शन, बोले तो घिसाई, एक ग्रेजुअल रिडक्शन। अब हम देखेंगे कि इस वर्ड की क्या trick हो सकती है। There was a gradual reduction at ration shop. देखो at ration shop, at ration से क्या बन रहा है, एट्रेशन, और एट्रेशन बन रहा है। एट राशन शॉप का मतलब राशन की दुकान पे शॉप, जो राशन की शॉप है उस पे जो कीमतें कैसी हो रही है, रिडक्शन हो रही है। तो अट्रैक्शन से क्या बना, एट राशन, और एट राशन से क्या बना, अट्रैक्शन। मैं आशा करता हूँ कि आप आसानी से समझ पाओगे। इससे नेक्स्ट देखिए, अभी नेक्स्ट देखिए, अभी आप तो बस ध्यान से सुनते जाइए। आपको जब वीडियो पूरा होगा तो हम लास्ट में एक मैचिंग टेस्ट लगाएंगे, तो आपको ये पता भी नहीं चलेगा कि आपको ये सारे वर्ड्स आसानी से याद हो चुके हैं, जो इसके एंटोनियम और सिनोनियम्स भी हम साथ में कवर करते जा रहे हैं। जैसे एक वर्ड लिखा हुआ है अप्राइज, और मैंने बताया था जब भी कोई verb होती है तो उसकी पसंद अपन पहचान कैसे करते हैं, आईएनजी अथवा ईडी से। और जिस भी किसी ने अगर नाउन, adjective और verb के बेसिक्स वीडियो जो नहीं देखे हैं तो कृपा करके पहले उनको देख लें, तो आपको और भी आसानी होगी इन वोकेब्स वर्ड्स को याद करने में और नाउन, adjective और verb को पहचान, पहचानने में। बिल्कुल बेसिक क्लासेज हैं, लेकिन उनका लेवल बिल्कुल एडवांस है। नेक्स्ट देखिए, अप्राइज का मतलब प्रशंसा करना, और मैंने बताया verb की पहचान किससे करेंगे, आईएनजी अथवा ईडी से। तो बताओ इस अप्राइज में आई एन जी लगाइए, अपराइजिंग, तो अपराइजिंग ठीक नहीं बैठ रहा तो ईडी लगा के देखिए। अप्राइज तो जानते हो, अप्राइज्ड वर्ड होता है, इसका मतलब ये मैन ऑफ की कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म।
अब देखो अप्राइज का मीनिंग क्या होता है? टू इन्फॉर्म, मतलब बतलाना, किसी को सूचित करना। देखिए इसका trick क्या बनाया है वो देखिए। The boy informed his mother, बच्चे ने अपनी माता को इन्फॉर्म किया। वहन यानी जब, he won the prize in the competition, क्या जीता? प्राइज। किसमें? कंपटीशन में। और इन्फॉर्म किसको किया? मदर को। तो प्राइज जीता, क्या किया? इन्फॉर्म किया। तो इससे क्या बन गया? अप्राइज। प्राइज से अप्राइज को आप कनेक्ट कर पा रहे होगे और आप जैसे जैसे ही वीडियो से आगे बढ़ोगे ये प्रतिलीज आपके माइंड में ऐसे की ऐसी बैठती जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कब खेलते खेलते जब आसानी से इस वर्ड्स को सीख जाओगे। नेक्स्ट देखिए, आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है कि हम लास्ट तक इसका टेस्ट लगाएंगे तो उसमें आप आसानी से पूरे वर्ड्स को आसानी से मैच कर पाओगे। अभी एक वर्ड लिखा हुआ है बीएटीट्यूड। देखो बीएटीट्यूड क्या होता है, एक verb होती है, मैंने अभी भी बताया था I N G और ई डी लगा के एक verb की पहचान की जा सकती है। तो बीएटीट्यूड यानी ये verb है, इसका meaning क्या होता है? परफेक्ट हैप्पीनेस, परमा आनंद। इसका मतलब ऐसी खुशी जो आपको आनंदित कर देती है, परफेक्ट हैप्पीनेस बोलते हैं। अब देखिए इसकी trick क्या है, beat plus attitude, to see attitude of the student, बच्चों का एटीट्यूड देखने के लिए नाउ डेज इन दिनों the teacher was beating them but लेकिन दे वर हैप्पी। अब देखिए, अब देखो बीट प्लस एटीट्यूड आपके माइंड में तुरंत टीचर्स की बीटिंग वाला जो कंसेप्ट है क्लियर होगा। बीट प्लस एटीट्यूड से क्या बना? बी एटीट्यूड। और इससे बच्चों का जो एटीट्यूड देखने के लिए टीचर्स क्या कर रहे हैं, उनको बीट कर रहे हैं, लेकिन बीट करने के बावजूद भी, बीटिंग कर रहे हैं उसके बावजूद भी बच्चे क्या हैं? हैप्पी। तो बी एटीट्यूड से क्या बना? बीट एटीट्यूड, पीटने पे हैप्पी, क्या हो जाएगा? परमानंद, बहुत ज़्यादा आनंदित, बहुत ज़्यादा खुश। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट लिखा हुआ है बिजर। बिजर का मतलब क्या होता है? मीनिंग होती है बिजर, तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो। बिजर, बिजर बोले तो वेरी डिफरेंट या फिर अनयूजुअल, अजीब जिसको बोलते हैं। trick लिखा हुआ है bazaar was full of different and unusual goods. तो बाजार कैसा था? बिजर। बाजार को, बिजर को किससे, बिजर को किससे क्लिक करोगे? बाजार से। और बाजार कैसा था? अजीब, अजीब। जब हम बाजार को डिफरेंट और अनयूजुअल गुड्स से बढ़िया तरीके से भर देते हैं तो कैसा दिखने लग जाता है? अजीब। तो बिजर से क्या हो जाएगा? बाजार। वो देखो तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो, अजीब। तो ये देखिए हमारा जो adjective वाला वीडियो था उसका भी कंसेप्ट यहाँ से अच्छे से क्लियर होता जा रहा है। मैं पहले भी बता चुका हूँ, जो हम फर्स्ट क्लास में पढ़ेंगे वही उसका रिवीजन हर क्लास में करते जाएंगे, वो चाहे ग्रामर क्लास हो, चाहे कॉम्प्रेशन की क्लास हो, चाहे मीनिंग वर्ड्स की क्लास हो, चाहे वन वर्ड की क्लास हो, किसी भी क्लास हो इंग्लिश से रिलेटेड, चाहे क्लोज टेस्ट की क्लास हो, हर क्लास में हम जब भी पढ़ेंगे तो अपन पर्सनल कंसेप्ट को बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे और वही कंसेप्ट हर क्लास में आपको फॉलो करता रहेगा और हर क्लास के अंदर वो यूजफुल रहेगा। इसलिए मैं बोलता हूँ, एक बार फिर बोल रहा हूँ, जो इससे रिलेटेड जो भी पहले पाँच सात क्लासेज ग्रामर की हो चुकी है उनको आप एक बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, अगर आप उनको रिवाइज करके फिर इन वीडियो को देखोगे तो आपका कंसेप्ट और भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट लिखा हुआ है कजोल, और कजोल को मैंने किससे लिंक किया है? काजोल से। और कजोल का मतलब होता है टू फ्लेटर। अब देखिए किसी को फ्लेट करना। नाउ डेज इन दिनों Kajol is flattering Shahrukh Khan for getting a role in forthcoming movie. इसका मतलब क्या हुआ, जो काजल है फ्लैटर कर रही है किसको? शाहरुख खान को। तो कजोल का मतलब क्या होता है? फ्लैटर करना, फ्लेट करना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट एक वर्ड लिखा हुआ है इरोनियस। इरोनियस, अब देखो तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो। इरोनियस बोले तो रॉन्ग, इनकरेक्ट, इसका मीनिंग होता है क्या? गलत। अब देखो trick लिखी है, ई रोनी जैसी शकल मत बना गलत करके, गलत करके ई रोनी जैसी शक्ल मता मत बना। इसका मतलब ई रोनी का मतलब क्या हो गया? इरोनियस। और ई रोनी से वो trick से किसको क्लिक कर रहे हो? इरोनियस। और इरोनियस का मतलब क्या होता है? गलत, बोले तो इनकरेक्ट। मैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे और अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होता जा रहा होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट लिखा हुआ है एमपीटी। एम्प्यूटी, एम्प्यूटी होता है नाउन, तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो। एम्प्यूटी बोले तो अपंग, a person who had a limb amputee. इसका मतलब क्या होता है? अपंग। अपंग, अपंग तो जानते होंगे आप। और अब इसकी trick देखिए, स्कूटी चलाकर गिरा और एम्प्यूटी हो गया। स्कूटी से गिरा, स्कूटी को किससे कलेक्ट, कनेक्ट करेंगे? एम्प्यूटी और स्कूटी। देखो टी ई की भावना आ रही है इसके अंदर भी और इसमें भी टी ई सेम बैठ रहा है। स्कूटी एम्प्यूटी, स्कूटी से गिरा एम्प्यूटी हो गया, क्या हो गया? अपंग हो गया। एम्प्यूटी, स्कूटी से गिरा एम्प्यूटी हो गया। नेक्स्ट देखिए, अब देखो नेक्स्ट लिखा हुआ है एक बच्चे की प्रतिलिपि आप लोगों को दिख रही होगी। और नेक्स्ट है एवर्सियस, तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो। एवर्सियस का मतलब होता है लालची, ग्रीडी जिसको बोलते हैं। एक वर्ड इसको क्या बोल सकते हैं, ग्रीडी। और ये एग्जाम में ऐसा का ऐसा आता है, कभी ग्रीडी दे देता है और ऑप्शन में एवर्सियस मिलेगा, कभी ऑप्शन में एवर्सियस और कभी ग्रीडी मिलता है। तो देखिए अब इसकी trick देखिए, trick है आवारा लोग कैसे होते हैं, एवर्सियस होते हैं, कैसे लालची होते हैं। एक बच्चे की दिख रही होगी आपको फोटो, इसमें देखिए बच्चा एक आवारा बच्चे की तरह खड़ा है। तो आवारा लोग कैसे होते हैं, लालची, एवर्सियस होते हैं। आवारा से क्या बन जाएगा अपना, एवर्सियस। तो एवर्सियस क्या है यहाँ पे, adjective है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एम्प्यूटी। ये, ये वर्ड पहले भी हो चुका है, ये डबल रिवाइज हुआ है। अब नेक्स्ट देखिए, अब ये देखिए फ्रीवेंट। प्रिवेंट का मतलब होता है तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो। फ्रीवेंट मैंने पहले भी बता चुका हूँ कि नाउन, adjective और verb का ऐसा कंसेप्ट है और उनके वीडियो का कंसेप्ट भी ऐसा है कि अगर आपका, आपको उसका hindi मीनिंग भी नहीं पता है तो भी आप आसानी से ये पता कर पाओगे कि ये verb है या नाउन है या adjective है। अब देखिए यहाँ पे अगर आपको प्रिवेंट का मीनिंग जोशीला नहीं भी पता है तो भी आप अच्छे से अनुमान लगा पा रहे होंगे कि प्रिवेंट क्या है, adjective. कैसे, तुम गुड हो, तुम बैड हो, तुम कैसे हो, फ्रीएंट हो। अब इसका मीनिंग होता है एंथेस्ट, एंथेसिएस्टिक, बोले तो जैस जोशीला। कैसा है, एंथेसिएस्टिक, जोशीला। अब देखिए पी के फिर वेंट गया, हो गया और वापस आया किसके साथ, जोश के साथ। फिर वेंट, पी के फिर वेंट। अब पी के क्या हुआ, फिर वेंट हुआ, और फिर वेंट का मतलब है जोशीला। अब ये देखो पीकी मूवी आप लोगों ने वैसे लगभग सभी ने देख ली होगी। तो उसमें देखो पीके गया, पीके गया और फिर क्या बन गया, वेंट बन गया। तो क्या हो गया, फिर वेंट, बोले तो जोशीला। तो जैसे ही आपके सामने प्रिवेंट वर्ड आएगा तो आपके माइंड में तुरंत प्रतिलिपि बनेगी कि प्रिवेंट का मतलब क्या होता है, जोशीला, और आपको तुरंत दिखेगा कि पीके, प्रिवेंट और जोशीला। नेक्स्ट देखिए, अब हम टेस्ट लगाने से पहले एक बार इसको अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं और फिर बाद में आप टेस्ट लगाना, जो मैचअप करोगे आप उसमें आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे अपने फर्स्ट वाला वर्ड पढ़ा था एट राशन, और एट राशन से क्या बना, घिसाई, इसका मतलब रिड्यूस करना। राशन की दुकान पे एट राशन, एट्रेशन हुआ, तो एट्रेशन का मतलब क्या होता है, एट राशन, एट्रेशन कम करना, रिड्यूस करना। नेक्स्ट देखिए अप्राइज, अप्रेज करना, प्राइज आप बच्चा था वो प्राइज जीता तो उसने क्या किया, अप्रेज किया, बोले तो इन्फॉर्म, टू इन्फॉर्म बताना। फिर नेक्स्ट देखिए बी एटीट्यूड, बीट करना और किसी को प्लस बीट प्लस एटीट्यूड क्या बन गया, बी एटीट्यूड। किसी बच्चे का एटीट्यूड चेक करने के लिए टीचर ने बीट किया और फिर भी वो क्या कर रहा था, हंसा, वेरी हैप्पी था, इसलिए क्या बन गया बी एटीट्यूड का मतलब परमा आनंद, परम आनंद। नेक्स्ट देखिए पढ़ा था बिजर, बिजर का मतलब अजीब। एक बिजर बाजार, बिजर किससे किससे के लिए करोगे, बाजार से, और बाजार कैसा था, अजीब था, बिजर बोले तो बाजार। नेक्स्ट देखिए पढ़ा था आपने कजोल बोले तो कालोज, काजोल बोले तो काजोल, और काजोल किसको फ्लैट कर रही थी, शाहरुख खान को, और कजोल का मतलब ही क्या होता है, फ्लैटर करना, फ्लैट करना। नेक्स्ट देखिए इरोनियस, इरोनियस का मतलब क्या होता है, अब देखो ईरोनी जैसी शक्ल, इरोनियस से आपके तुरंत माइंड में आएगा इरोनी, इरोनी जैसी शक्ल बना रहा है गलत करके, तो इरोनियस का मतलब क्या होता है, गलत, रॉन्ग। नेक्स्ट देखिए एम्प्यूटी, एम्प्यूटी का मतलब क्या होता है, अपंग। एम्प्यूटी को किससे क्लिक करेंगे, स्कूटी, स्कूटी से गिरते ही क्या बन गया, एम्प्यूटी बोले तो अपंग, अपंग बन गया। नेक्स्ट देखिए अवर्सियस, अवर्सियस को किससे क्लिक करेंगे, आवारा, और अवरिसियस का मतलब आवारा, आवारा बोले तो लालची, और आप बच्चा क्या होता है, अवर्सियस बच्चा, आवारा बच्चा क्या होता है, लालची होता है। अवर्सियस लोग क्या होते हैं, लालची होते हैं। नेक्स्ट देखिए फिर वेंट, पीके गया, पी के फिर वेंट, और पी के ही क्या बन गया, फिर वेंट बन गया। जोशीला पीते ही क्या बन गया, फिर वेंट बन गया। अब देखिए दोस्तों हम अब लास्ट में इसका एक मैचअप टेस्ट लगा रहे हैं, और आप देखना, आपका माइंड देखना हंड्रेड परसेंट इन पिक्चर्स को अच्छे से क्लिक कर पाएगा। और मेरी राय है कि इन वीडियोस को आप दो तीन बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, जिससे आपको लंबे समय तक ये याद रह सके और एग्ज़ाम में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हो। देखिए अभी हम मैच करते हैं। देखिए अट्रेशन मैंने बताया था, क्लिक कीजिए, at ration, a gradual reduction, at ration, ration की दुकान पे रेट को क्या किया, अट्रैक्शन, अट्रैक्शन किया, ऐसे ही क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया। अब प्राइज बोले तो आपने क्या जीती, प्राइज, प्राइज जीते क्या किया आपने बताओ, इन्फॉर्म, इन्फॉर्म। बी एटीट्यूड, देखिए बीट किया, बीट प्लस एटीट्यूड, किसी बच्चे को आपने बीट किया लेकिन वो अपने एटीट्यूड की वजह से क्या हुआ, क्या हुआ बताओ, हैप्पी, तो इसको बोलते हैं परफेक्ट हैप्पीनेस, इसी को क्या बोलते हैं, परमानंद।
परम आनंद जिसको बोलते हैं। फिर लिखा था बीजर, बीजर का मतलब क्या गया था? बाजार। और बाजार को ज़्यादा अगर ज़्यादा तरीके से आप भर दोगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? वेरी डिफरेंट, अजीब। कजोल शाहरुख खान को क्या कर रही थी? फ्लैटर, फ्लैट। इरोनियस, इरोनियस से आपके दिमाग में तुरंत छवि बन रही होगी, इरोनी जैसी शक्ल बना रहा है, कैसे? गलत करके, तो क्या बन गया? इरोनियस। एम्प्यूटी आपके तुरंत दिमाग में आ रही होगी, एम्प्यूटी और स्कूटी, तो इसका मतलब ए लिम्ब एम्प्यूटेड पर्सन बोले तो अपंग, अपंग। फिर एक वर्ड आपने देखा, क्या देखा था? अवर्सियस। अवर्सियस से आपके दिमाग में तुरंत आ रहा होगा आवारा, और आवारा लोग कैसे होते हैं? ग्रीडी। प्रिवेंट, अब देखिए प्रिवेंट का मतलब क्या होता है? जोशीला। और प्रिवेंट, प्रिवेंट आपने देखा, फिर प्लस वेंट, फिर वेंट, पी के, फिर वेंट, एंथेसिज्म। और प्रिलेस का मतलब होता है डेंजरस। इसको हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट स्लाइड में अच्छे से कवर कोशिश करने की कोशिश करेंगे। आप लोग, मेरे, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो के माध्यम से आपकी जो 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 भी वोकेब अपने अभी अपना ये वोकेब का सेकंड वीडियो है, इन दोनों वीडियोज़ के अंदर अपने जितनी भी वोकेब की है, रिवाइज की है, उनको आप अच्छे से समझ पाओगे। मैं आपसे यही आशा करता हूँ। जय हिंद, धन्यवाद।